Hello everyone and welcome back to my channel, मेरा नाम है जतन और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ एकदम फ्री सीमलेस ट्रांजिशन्स एस वल एस ग्राफिक्स अभी कुछ टाइम पहले मैंने वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने कुछ पैक्स को परचेस करा था उन पैक्स की प्राइस अराउंड पांच हजार साड़े पांच हजार थी सो काफी सारे बिगिनर्स अगर वो देख रहते हैं सो उनको लग रहा था कि पांच हजार हम स्टार्टिंग में खर्च करें जो कि मेरे point of view से भी नहीं करना चाहिए और अगर आप दिमाग से चलो तो कोई भी पैसा खर्च नहीं करना चाहिए उसके लिए आपको चलना पड़ेगा computer screen पे आल राइट सो आचुके हैं website पे description में आपको link मिल जाएगा जैसे ही आप link पे click करोगे ये website आपके सामने आ जाएगी यहाँ पे आप देख सकते हो motion bro presets for premiere pro यहाँ पे आपको 1000 free elements मिलते हैं जिसमें transitions हैं, elements हैं, sound effects हैं जीरो कर दूँगा, free में download आप कर सकते हो I want this पे click करेंगे then यहाँ पे हमें enter करनी है email get पे करेंगे click your purchase was successful, view content पे करेंगे click then यहाँ से हम कर सकते हैं इस pack को download यहाँ पे आप review भी देख सकते हो like 5 star rating आप दे सकते हो because free में आपको कुछ मिल रहा है so अब यहाँ पे इसको करते है minimize and pack को करते है open तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस RAR फाइल में भी हमारे पास कोई भी package नहीं है यहाँ पे एक txt फाइल है, इसको करते है open because यह थोड़ा सा I guess यहाँ पे यह थोड़ा सा heavy है थोड़ा सा size जादा है so इसको हम करेंगे download मैं आपको description में इसका direct link यहाँ पे दे दूँगा तो यहाँ पे download पे करते है click जैसा कि आप देख सकते हो यह है 1.19GB का मैं direct link आपको description में दे दूँगा alright so package हो चुका है download जल्दी से इसको करते हैं extract तो यहाँ पे हमारे सामने आचुका है यह pack यहाँ पे हमें दो folders मिलते हैं free presets जिसमें आप देख सकते हो again folders है and यहाँ पे एक और folder है sfx जिसमें basically हमारे sound effects है तो इसको हमें करना है यहाँ से copy वापस आते हैं इसको मैं यहाँ से पूरे को कर लूँगा cut यह copy आप कुछ भी कर सकते हो then उसके बाद मैं आऊँगा अपनी drive में जहाँ पे already मेरे बाकी के packs available है essentials so this is the folder and आप देख सकते हो यहाँ पे already मेरा एक pack है जो मैंने पहले purchase किया था बट अगर आपके पास यह नहीं है कोई issue नहीं है just आप यहाँ से कर दो इसको paste जो अभी आपने free pack download करा है उसको आप paste कर दोगे तो यहाँ पे pack आ चुका है and इस pack को आप access कर पाओगे अपने premiere pro में बट यहाँ पे कुछ extension की ज़रूरत होगी so यहाँ पे सबसे पहले आपको install करना होगा ZXP installer को then उसके बाद motion bro की जो application है extension है basically उसको यहाँ से आप download करोगे उसको भी आप install करोगे यह वैसे मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ so instructions आप आप देख सकते हो यह काम already मैंने किया हुआ है so अब open करते हैं premiere pro premiere pro open हो चुका है अब आएंगे windows पे then उसके बाद extensions and motion bro यहाँ पे extension आचुका है click करते हैं अब आप देख सकते हो already इसने scan कर लिया है यहाँ पे हमारे पास जो pack है sound effects का pack है so यही basically आपका यहाँ पे purchase code है so check पे करेंगे click आप देख सकते हो purchase code confirmed then यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास दूसरा pack है जिसमें elements है so इसका भी जो purchase code है motion bro presets for premiere pro जैसे ही आप यह install करोगे I mean जो copy करोगे already यह आ जाएगा just आपको check पे करना है click and आप देख सकते हो यह भी purchase code यहाँ पे आ चुका है so अब यह यहाँ पे हमारे पास sound effects अगर आपको pack change करना है आप यहाँ पे click करोगे and आप देख सकते हो यह हैं free presets हम इस पे click करेंगे so यहाँ पे यह सारे elements हमारे सामने आ चुके हैं जो की absolutely free हैं आप इसको use कर सकते हो यहाँ पे हमें क्या-के चीज़े मलती है design layouts यहाँ पे आप design layouts तो देख सकते हो मैं इसको थोड़ा से enlarge कर देता हूँ then उसके बाद यह scenes है basically and backgrounds पे आते हैं so यह आप देख सकते हो कुछ इस type के आपको backgrounds मिलते हैं next category को check करते हैं graphics तो आप देख सकते हो काफी सारे आपको graphics मिलते हैं transitions typography के लिए elements devices device में जस्ट एक element मिलता है कुछ इस type का interface icons तो कुछ icons आपको मिलते हैं bg that is background so आप देख सकते हो यह भी काफी जादा interesting है यहाँ पे हैं shapes social media के लिए यहाँ पे आपके पास कुछ elements है then उसके बाद है weather icons so आप इस type के icons यूज कर सकते हो and आप देख सकते हो काफी सारे आपको elements मिलते है call outs एक बड़ी check करते हैं so call outs काफी जादा important होते हैं अगर आप unboxing videos बनाते हो so यह आप देख सकते हो इस type के आपको call outs मिल जाते हैं and उसके बाद हज पे check करते हैं so यहाँ पे sci-fi type के अगर आप technology related videos मिल जाते हो so यहाँ पे आपको elements मिल जाते हैं and यह elements काफी जादा है hood elements यहाँ पे यह again sci-fi से related ही है next category चेक करते हैं so यहाँ पे हमारे पास आते हैं motion shake so basically आप अपने वीडियो में वो motion shake थोड़ा से apply कर सकते हो then उसके बाद category है transitions की you can start with this pack जिसमें आपको absolutely free transitions plus elements मिलते हैं so next यहाँ पे है view so view पे आप देख सकते हो कुछ इस type के आपको scenes मिलते हैं basically यह इस type का आप view create कर सकते हो like आप अभी सामने देख सकते हो अब जल्दी से काम करते हैं इसको test कर लेते हैं for example यहाँ पे मैं एक stock footage ले लेता हूँ alright so यहाँ पे मैंने दो clip add करी हैं आप देख सकते हो first clip है कुछ इस type की mountains की in second भी mountains की ही है so यहाँ पे transition हम अप्लाइ करके देखते हैं transition पे जाएंगे and transition हम कौन सा add कर सकते हैं यहाँ पे like मैं blur एक बड़ी try कर लेता हूँ so just यहाँ पे हमें blur पे apply कर देना है whichever transition you like just click on apply alright so यहाँ पे हमारे पास transition आ चुका है एक बड़ी इसको देखते हैं alright so यह आप देख सकते हो transition हमने add कर लिया है अब एक बड़ी try कर लेते हैं motion shake because वो थोड़ा सा camera जो handheld camera का movement होता है वो थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं so इसको apply करते हैं and यहाँ से मैं इसको starting में लेके जाऊंगा और इसको मैं extend भी कर सकता हूँ अब देखते हैं क्या फरक पड़ा है तो जैसा कि आप देख सकते हो amazing यहाँ पे feel आ रहा है अगर आप वो handheld footage को use करना चाते हो उस type का effect चाते हो so यहाँ से आप उसको भी add कर सकते हो and यहाँ पे हम एक graphic भी add कर लेते हैं so यहाँ पे यह graphic add हो चुका है इसको customize करने के लिए just आपको इस पे click करना है and open करना है essential graphics windows essential graphic पे click करेंगे so यहाँ पे essential graphics का जो panel है वो आचुका है यहाँ से आप कुछ भी इसको text दे सकते हो alright so यहाँ पे जो text है वो मैंने change कर दिया है एक परी check करते है and अगर आपको लग रहा है यह जो background है थोड़ा सा उसके साथ नहीं जा रहा है so यहाँ से text color भी आप change कर सकते हो like आप कोई भी text color यहाँ से change कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे इसको customize भी कर सकते हो alright guys तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पे आपको 1000 से भी जादा graphics and transactions मिलते हैं जिसको आप easily free of cost डाउनलोड करके install कर सकते हो अपने वीडियो में I hope यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा वीडियो अच्छा लगा है so वीडियो कर देना like चैनल को कर देना subscribe अगर आपके मन में कोई doubts है या फिर कुछ queries है comment section नीचे गुला है आप मेरे से पूछ सकते हो पिलाल आज के लिए इत्ता ही मैं मलता हूँ आपसे next वेडियो में